हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं एजुकेशनल वर्टस्टर चैनल तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि IMEI नंबर क्या होते हैं जब आप नया मुवाइल ख्रीदते होंगे जैन नंबर आमतोर से आपके मुवाइल फोन्स से ही जुड़े होते हैं जब आप पहली बार इस नंबर को अपने मुवाइल में देखे होंगे तब आपके मन में कई सवाल आए होंगे पर आपको उन सवालों का कोई सही उत्तर नहीं मिला होगा तो आज की वीडियो में हम IMEI नंबर पर बात करेंगे तो देर किस बात की तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम जह जानते हैं की IMEI नंबर की फुल फॉर्म क्या है IMEI नंबर की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मुवाइल एक्यूपमेंट आइडेंटिटी जी एसेम मुवाइल फॉन और साथ ही कुछ सैटलाइट फॉन की पेचान करने के लिए IMEI नंबर एक जुनीक नंबर है ज्यादतर फॉन में एक IMEI नंबर होता है लेकिन दो सिम फॉन में दो IMEI नंबर होते हैं अब इसका मतलब जै है की IMEI का उप्योग केवल डिवाइस की पेचान के लिए किया जाता है और इसका कस्टमर से कोई पर्मानेंट जा सेमी पर्मानेंट एर्लेशन नहीं है इस नंबर को उपर के नेटवक द्वारा बैलिड डिवाइसस की पेचान करने के लिए उप्योग किया जाता है इसलिए कई देशों में चोरी किये गए फोन में नेटवर्क एक्सेस को रोकने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है IMEI नम्बरों का मुख्य उदेश्य है की मुवाइल डिवाइस की पहचान करना उनका दूसरा उदेश्य जा इरादा चोरी को रोकने के लिए है जदि मुवाइल डिवाइस को जुनिवर्सल रूप से पहचाना जा सकता है तो चोर फोन में सिम कार्ड नहीं बदल सकता है और वेह उस फोन को इस्तिमाल करने की उमीद नहीं कर सकता अब हम पढ़ेंगे कोड इन डिवाइसस इसका मतलब जय है कि IMEI नमबरों को डिवाइस हार्ड वेर में कोड किया जाता है अगर जय कोड एक बार लोड हो जाए तो इससे बदलना असंबब हो जाता है अगला है Use in GSM to identify the device अब इसका मतलब जय है कि IMEI नमबर का अपयोग GSM नेटवक द्वारा वेलिड डिवाइस की पहचान करने के लिए किया जाता है और फोन की चोरी उने पर इसे नेटवक के एकसस से रोका जा सकता है उदारन के लिए जदी कोई मुवाइल फोन चोरी हो जाता है तो ओनर अपने सर्विस प्रोवाइडर को फोन कर और उन्हें अपने IMEI नमबर का उपयोग करके फोन को ब्लेकलिस्ट करने का निर्देश दे सकता है इसके बाद जय फोन उस नेटवक जा अन्या किसी भी नेटवक को एकसस नहीं कर सकेगा The International Mobile Equipment Identity जानि IMEI नमबर एक जुनीक आइडेंटिफिकेशन और सीरियल नमबर है जो सभी मुवाइल फोन और स्मार्ट फोन में होता है जै आम तोर पर 15 डिजिट्स का होता है अगला हमारा पोइंट है कि How to check IMEI नमबर अगर आपको अपने मुवाइल फोन का IMEI नमबर चेक करना है तो सिंपली आप अपने एंट्रोइड मुवाइल फोन में कर सकते हो इसके लिए आपको एक नमबर डाइल करना होगा जै नमबर है स्टार हैश 06 हैश तो अभी हम जानते हैं कि खोए हुए जा चोरी हुए एंट्रोइड डिवाइस के IMEI नमबर के से दूंडें जब आपका मुवाइल चोरी जा खो जाए तो आप शायद इस बारे में सोचेंगे की इस तरह अपनी पर्सनल इन्फोर्मेशन को एकसेस किया जाए आपको अपने खोए हुए मुवाइल फोन की लोकेशन का पता लगाने के लिए पुलीस को सूचित करना चाहिए और साथ ही अपने सर्विस प्रोवाइडर को भी सूचित करना चाहिए इसके लिए आपको केवल अपने मुवाइल का IMEI नंबर देना होगा अब मान लीजिए कि आपको अपने फोन का IMEI नंबर नहीं पता इस नंबर को पता करने के लिए मैं आपको कुछ तरीके बताऊंगा सबसे पहला तरीका है डिवाइस पैकेजिंग अपने IMEI नंबर को खोजने का सबसे असान तरीका जैहे कि आप अपने उरिजिनल फोन के डिबे में सर्च कीजिए जो IMEI नंबर है वो आपके मुवाइल के डिबे के पीछे प्रिंट किया जाता है आप असानी से वहां से ले सकते हो दूसरा तरीका भी पता लगाने का है इन फोन बिल्स जब भी आप किसी स्टोर से मुवाइल खरिदते हो तो उसके बिल पर उसका IMEI नंबर भी होता है तो इसलिए आप अपने मुवाइल का बिल हमेशा संबाल कर रखिएगा जदी आपके पास बॉक्स और बिल नहीं हैं तो भी ठीके क्योंकि एसे मामले में एक आखरी रास्ता मैं आपको बताऊंगा इसका अंतिम तरीका है Google Dashboard आप अपने Google अकाउंट से IMEI नंबर प्राप्त कर सकते हो इसके लिए आपको Google Dashboard पर जाना होगा अपने उसी Google अकाउंट से साइन इन करें जो आपने अपने मुवाईल डिवाईज में किया था फिर उसके बाद जिरूरी निर्देशों का पालन कीजिए अब IMEI नंबर सहित आपके Google अकाउंट से जुड़े सभी Android डिवाईजस की लिस्ट दिखाई देने लगेगी और आप असानी से IMEI नंबर बहां से भी प्राप्त कर सकते हो अभी मैं आपको बताऊंगा कि IMEI नंबर केसे चेक करें कि जैह बैलिड है जा नहीं तीस नवंबर दोयार नो के बाद जिन मुवाईल फोन में वैलिड IMEI नंबर नहीं थे उन्होंने काम करना बंद कर दिया है D.O.T. जिसे हम दूरसंचार बिवाग कहते हैं उन्होंने सभी मुवाईल फोन के हैंड सेट पर प्रतिद्विंद लगा दिया है जिन में वैलिड IMEI नंबर नहीं था एसे में कई मुवाईल फोन नकली भी हो सकते हैं जिन में IMEI नंबर गलत दिया हो सकता है इन नंबर्स को चेक करने के लिए मैं आपको एक बेपसाइट बताऊंगा जै बेपसाइट है www.imei.info आप असानी से इस बेपसाइट पर जाइए और अपना IMEI नंबर चेक कीजिए तो दोस्तो इस वीडियो में हमने IMEI नंबर की जानकारी प्राप्त की है तो अभी आपको जै बीडियो कैसी लगी अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद